एक जागरुक महिला अपने परिवार की सम्रिध्धी और प्रगती में बड़ी भागेदारी ने भाती है। और जागरुकता की दिशा में डिजिटल माध्यमों के महत्व को नकारा नहीं जा सकता। खास कर स्मार्टफोन बहुत महत्वपून डिजिटल टूल है। इसलिए हमारे माननेय मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोट जी का मानना है कि समार्टफोन नाम का ये डिजिटल टूल प्रदेश की सभी वर्गों की महिलाओं के पास होना चाहिए। और इसी विचार पर राजस्थान सरकार ने एक बहुत महत्वपून योजना बनाई है। इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना। यानी राजस्थान के चिरंजीवी परिवारों की महिलाओं को मिलेगा निशुल्क स्मार्टफोन इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ। पहले चरंड में राजस्थान सरकार द्वारा लगाया जाने वाले कैम्पों के माध्यम से 40 लाख महिलाएं अपनी पसंद का स्मार्टफोन चुन सकेंगी। चिरंजीवी परिवार की ये महिलाएं होंगी लाभार्थी 9 से 12 कक्षा तक की सरकारी स्कूल की चात्रा हैं। आपको अपना जनाधार कार्ड, जनाधार कार्ड से जुड़े फोन नंबर वाला फोन और पास्पोर्ट साइस फोटो लेकर स्मार्टफोन वितरन कैम्प जाना होगा। 18 वर्ष से कम उम्रकी लाभार्ती जनाधार मुखिया को साथ जरूर ले जाए। कैम्प में आपका eKYC किया जाएगा। इसके बाद आप अपने पसंद की कमपनी का फोन, सिम और इंटरनेट डेटा प्लान चुन सकेंगी। फिर आपके फोन में e-wallet app डाउनलोड किया जाएगा। अब आपको e-wallet app में DBT के माध्यम से 6,800 रुपए हस्तांतरित किये जाएंगे जिससे आप अपने स्मार्टफोन और सिम का भुकतान कर सकेंगे। यानि अब आप इस स्मार्टफोन से सरकार की योजनाओं की जानकारी पा सकती हैं, योजनाओं के लिए घर बैठे, आवेदन कर सकती हैं, इनका लाब ले सकती हैं, साथ ही देश दुनिया से जुड़ सकती हैं। आपकी और आपके परिवार की खुशहाली वो तरक्की की दिशा में ये हमारा एक प्रयास है महिला सम्मान जै राजस्थान